जय हिंद, नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube चैनल पे। रीट मुख्य परीक्षा की तैयारी है वो बहुत शानदार तरीके से आप सभी की चल रही होगी। आज हम देखने वाले हैं kalam academy के द्वारा करवाए गए फाइनल टेस्ट फोर का आयोजन जो करवाया अभी चौदह फरवरी को, उसको देखने वाले हैं। तो सबसे पहले आपने चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन दबा लें, क्योंकि मैंने kalam academy की तरफ से रीट मुख्य परीक्षा के लिए जितनी भी पेपर लगे वो मैंने सभी पेपर आपको करवा दिए अपने चैनल पर, इसी पर आप देख सकते हो। प्ले मैंने एक बना रखी है, तो पहली बार विजिट कर रहे हो तो वो पेपर भी जरूर देख लें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। और ज़्यादा से ज़्यादा आप सभी से रिक्वेस्ट है कि शेयर जरूर कर दें, क्योंकि हमारे सब्सक्राइबर है वो दस हज़ार होने वाले हैं और आप सभी ने अगर सहयोग किया तो जल्दी अपने दस हज़ार सब्सक्राइबर है वो हो जाएंगे। और आप सभी से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। इस पेपर की पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिलेगी, जिसका कमेंट सेक्शन में लिंक मिल जाएगा। अब देखो हम शुरू कर लेते हैं। देखो लेवल वन और लेवल टू दोनों में सेम जो टॉपिक है उनसे अस्सी क्वेश्चन आते हैं, आप सभी को पता है अगर आप kalam academy के पेपर देख रहे हो तो, तो अस्सी क्वेश्चन सेम पूछे जाते हैं लेवल वन और लेवल टू दोनों के लिए। तो इसमें हम अस्सी क्वेश्चन करने वाले हैं इस क्लास के अंदर लेवल वन और लेवल टू दोनों के लिए। तो ये क्लास दोनों को देखनी है। उसके बाद में लेवल वन के अलग से क्वेश्चन दे दूंगा मैं बचे हुए, और लेवल टू में जहाँ साइंस मैथ के एसएसटी के मैं अलग से दे दूंगा। तो देखो पहला प्रश्न हम शुरू कर लेते हैं कि राजस्थान की, थोड़ा जूम करके दिखा देता हूं कि राजस्थान की मुकंदरा की पहाड़ियां हिस्सा है। तो राजस्थान की जो मुकंदरा की जो पहाड़ियां हैं वो किसका हिस्सा है, ये हमसे पूछा गया एक नंबर क्वेश्चन में। राजस्थान की मुकंदरा की पहाड़ियां किसका हिस्सा है? पूर्वी मैदान का, सतपुड़ा की पहाड़ियों का, अरावली की पहाड़ियों का और हाड़ौती के पठार का। तो राजस्थान की मुकंदरा की पहाड़ियां किसका हिस्सा है? तो किसका हिस्सा है? हाड़ौती के पठार का हिस्सा है राजस्थान में मुकंदरा की पहाड़ियां। उड़िया पठार किस जिले में स्थित है? तो उड़िया का पठार है वो कौन से जिले में स्थित है ये आपको बताना है। तो उड़िया का जो पठार है वो राजस्थान के कौन से जिले में? उदयपुर में, चित्तौड़गढ़ में, भीलवाड़ा में, तो कहां पर स्थित है? सिरोही जिले के अंदर स्थित है। तो देखो इसमें आप ये कह सकते हो कि सर टिक लगे हुए थे, तो देखो हम कोई भी जो पेपर दे के आते हैं उनके पेपर लेते हैं, उसके बाद में पीडीएफ बना के देते हैं, कोशिश करते हैं उनके कि कुछ चीज़ें हटा दें उनके, लेकिन वो भी क्वेश्चन जब सही करके आते हैं तो उन्होंने भी टिक किया हुआ होता है, तो वो थोड़ा आप समझदारी समझदार हो सभी, तो ये आप देख लें। थारनवेट के जलवायु वर्गीकरण के अनुसार ई ए डैश डी जलवायु वाले जिले हैं। थारनवेट के अनुसार के जलवायु वर्गीकरण के अनुसार ई ए डैश डी जब जलवायु वाले जिले कौन से हैं? धौलपुर, भरतपुर, कोटा झालावाड़, जैसलमेर बीकानेर, सिरोही उदयपुर। तो थारनवेट के अनुसार ई ए डैश डी जलवायु वाले जिले कौन कौन से हो जाएंगे? तो कौन से? जैसलमेर और बीकानेर। आहू व कालीसिंध नदियों के संगम पर स्थित है। आहू व कालीसिंध जो नदियां हैं उनके संगम पे कौन सा दुर्ग है वो स्थित है? तो ये क्वेश्चन तो सभी को आता होगा। तो कौन सा दुर्ग है? गागरोन दुर्ग है, वो आहू और कालीसिंध नदियों के संगम पर स्थित है। कत्था किस वृक्ष से निकाला जाता है? कत्था किस वृक्ष से निकाला जाएगा? तो कौन से वृक्ष से निकाला जाएगा? सालर से, सांगवान से, तेंदु से। तो कत्था निकाला जाता है खेर के वृक्ष से निकाला जाता है। देखो क्लास को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर देना, आप सभी अपने दोस्तों को जरूर बताएं, सहयोग की भावना रखें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं आपको कैसा लगा पेपर।
एक तरफ दे रखे हैं वन्य जीव और दूसरी तरफ संबंधित अभ्यारण्य या राष्ट्रीय पार्क, और उनमें हमें बताना है कि असुमेलित युग्म कौन सा है। तो उड़न गैलरी के लिए सीता माता अभ्यारण्य छह नंबर क्वेश्चन है। साइबेरियन क्रेन के लिए घना पक्षी विहार, गोडावण के लिए राष्ट्रीय मरु उद्यान और कुरुंजा के लिए सरिस्का अभ्यारण्य। तो बताओ इसमें असुमेलित कौन सा है? तो चार नंबर सरिस्का अभ्यारण्य कुरुंजा से संबंधित नहीं है। राजस्थान के किस जिले में लाल मृदा पाई जाती है? तो राजस्थान का ऐसा कौन सा जिला है जहां पे लाल मिट्टी है वो पाई जाती है? तो राजस्थान के कौन से जिले में पाई जाती है? बांसवाड़ा जिले में लाल मिट्टी है वो पाई जाती है। उसके बाद में राजस्थान में प्रथम परमाणु ऊर्जा केंद्र कहाँ स्थित है? राजस्थान में प्रथम परमाणु ऊर्जा जो केंद्र है वो कहाँ पर स्थित है ये हमें बताना है। राउतबाटा, बांसवाड़ा, सूरतगढ़ और कोटा। तो राजस्थान में प्रथम परमाणु ऊर्जा केंद्र है वो राउतबाटा में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? राउतबाटा में स्थित है। तो देखो हमें क्या करना है, पेपर आपने दिया नहीं है, पेपर हमें देखना है कि पेपर में कैसा प्रश्न पूछे जा रहे हैं और कैसे प्रश्न हमें आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं। तो हमें प्रश्न पढ़ना है, उसके बाद में उत्तर आपको अगर पता है तो आपका कॉन्फिडेंस भी बढ़ जाएगा और आपको प्रश्न पेपर भी अनुमान हो जाएगा कि लगभग ऐसा पेपर है वो आएगा, इसलिए मैं पेपर आप सभी को दे रहा हूँ। राजस्थान में इसबगोल के अधिकतम उत्पादक जिले हैं। राजस्थान में इसबगोल के जो अधिकतम उत्पादक जो जिले हैं वो हमसे पूछा है कौन कौन से हैं। कोटा, बारा, बूंदी, धौलपुर, करौली, सवाईमाधोपुर, जालौर, जोधपुर, बाड़मेर और उदयपुर, भीलवाड़ा, चित्तौड़गढ़। तो राजस्थान में इसबगोल के जो अधिकतम उत्पादक जो जिले हैं वो कौन से हो जाएंगे? तो हो जाएंगे जालौर, जोधपुर और बाड़मेर। जनगणना 2011 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा कथन राजस्थान के लिंगानुपात के बारे में असत्य है? तो राजस्थान की जनगणना से संबंधित मैंने पूरा टॉपिक है वो मैंने करवाया, अपने यूट्यूब चैनल पे जरूर देख लेना, अलग से वीडियो मैंने डाला हुआ है। तो इसमें देखना है कि 2011 में राजस्थान में लिंगानुपात राष्ट्रीय औसत से 15 बिंदु कम था। 2011 में राजस्थान के सभी जिलों के ग्रामीण क्षेत्र में पाली जिले की के अलावा लिंगानुपात हजार से कम था और 2011 में राजस्थान के सभी जिलों का लिंगानुपात हजार से कम था और 2011 में राजस्थान में सर्वाधिक लिंगानुपात राजसमंद जिले का था। तो बताओ इसमें से कौन सा आपको गलत लगता है जनगणना के बारे में? तो देखो इसमें 2011 में राजस्थान का लिंगानुपात राष्ट्रीय औसत से 15 बिंदु कम था, बिल्कुल सही है। 2011 में राजस्थान के सभी जिलों के ग्रामीण क्षेत्रों में पाली जिले के अलावा लिंगानुपात जो है वह हजार से कम था और 2011 में राजस्थान के सभी जिलों का लिंगानुपात है वो हजार से कम था, ये भी सही है। लेकिन 2011 में राजस्थान में सर्वाधिक लिंगानुपात राजस्थान जिले का नहीं था। आदिवासियों का कुंभ कहा जाता है, तो आदिवासियों का कुंभ किसको कहा जाता है? आप सभी को पता है बणेश्वर मेला को आदिवासियों का कुंभ कहा जाता है। फेल्सपार खनिज पाया जाता है, तो फेल्सपार खनिज है वो कहां पर पाया जाएगा? तो फेल्सपार जो खनिज है वो पाया जाता है अजमेर जिले के अंदर पाया जाता है। राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या 44 राजस्थान के किस जिले से निकलता है? तो राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या 44 राजस्थान के कौन से जिले से निकलता है? तो धौलपुर जिले से निकलता है। राजस्थान का वर्तमान पर्यटन नारा है, राजस्थान का जो वर्तमान में पर्यटन का जो नारा है वो कौन सा हो जाएगा? पधारो मारे देश है वो राजस्थान में पर्यटन का नारा है वर्तमान में।
मुख्यमंत्री चिरंजीवी दुर्घटना बीमा योजना के अंतर्गत दुर्घटना में मृत्यु हो जाने पर कितनी राशि का आर्थिक संबल प्रदान है? तो मुख्यमंत्री चिरंजीवी दुर्घटना बीमा योजना में दुर्घटना में मृत्यु होने पर कितने रुपए संबल के रूप में दिए जाते हैं? 10 लाख, 5 लाख, 3 लाख और 1.5 लाख रुपए। तो बताओ कितने रुपए दिए जाएंगे? तो इसमें क्या लिखा है? 5 लाख रुपए लिखा है, लेकिन मेरे ख्याल से बजट में ये राशि है वो बढ़ा दी गई है, तो चेक कर लेना आप। मुख्यमंत्री चिरंजीवी दुर्घटना बीमा योजना में तो पहले तो 5 मिलते थे, लेकिन अभी मेरे ख्याल से 10 लाख रुपए कर दिए मेरे ख्याल से। आप बाकी चेक कर लेना मुख्यमंत्री चिरंजीवी योजना में, क्योंकि ये पेपर कलाम ने पहले छापा होगा तो इसमें ये इतना लिखा है। Centre for monitoring Indian economy CMIE की दिसंबर की रिपोर्ट के अनुसार प्रतिशत बेरोजगारों में राजस्थान देश में कौन से स्थान पर है? Centre for monitoring Indian economy CMIE की दिसंबर की जो रिपोर्ट है उसके अनुसार बेरोजगार प्रतिशत में राजस्थान देश में कौन से स्थान पर है? तो बेरोजगारी राजस्थान में कितने दूसरे नंबर पर स्थित है। नवंबर में मंत्रिमंडल ने किस जिला मुख्यालय पर मिनी फूड पार्क स्थापित करने हेतु भूमि आवंटित करने की प्रस्ताव को मंजूरी दी है? तो नवंबर में मंत्रिमंडल ने ऐसा कौन सा जिला मुख्यालय है जहां पर मिनी फूड पार्क बनाने के लिए भूमि आवंटित की है? तो 17 नंबर में क्या हो जाएगा? बीकानेर में। The Indian responsible tourism state award 2022 Rajasthan में कुल 8 श्रेणियों में पुरस्कार प्रदान किए गए। इसमें ओवरऑल विनर श्रेणी में किसे पुरस्कार पुरस्कृत किया गया? तो the Indian responsible tourism state award 2022 Rajasthan में कुल 8 श्रेणियों में पुरस्कार दिए गए, उनमें ओवरऑल विनर श्रेणी में किसे पुरस्कृत है वो किया गया, ये हमें बताना है 18 नंबर में। तो किसको? कक्कड़वा हवेली को, कक्कड़ कंकड़वा हवेली को पुरस्कृत किया गया। साहित्य अकादमी अनुवाद पुरस्कार 2022 में राजस्थानी भाषा हेतु किस साहित्यकार को पुरस्कृत किया गया? तो साहित्य अकादमी अनुवाद पुरस्कार 2022 में राजस्थानी भाषा हेतु किस साहित्यकार को पुरस्कृत किया गया, ये आपको बताना है। तो 19 नंबर में किसको किया गया? मदन गोपाल लड्डा को राजस्थानी भाषा हेतु साहित्य पुरस्कार है वो दिया गया। राजस्थान के प्रसिद्ध खिलाड़ी हेमांग जायसवाल का संबंध किस जिले, किस खेल से है? हेमांग जायसवाल का संबंध है वो कौन से खेल से है राजस्थान के खिलाड़ी का? तो कौन से है? जूडो से संबंधित है ये खिलाड़ी। तो खेल से संबंधित मैंने पूरा वीडियो डाला हुआ है, तो अपने यूट्यूब चैनल पे जरूर देख लेना। सभी प्रमुख खिलाड़ी मैंने आराम से करवाए हैं और एक भी प्रश्न बाहर नहीं जाएगा। घरेलू श्रेणी में राजस्थान का राज्य पशु कौन सा है? घरेलू श्रेणी में राजस्थान का राज्य पशु है वो कौन सा हो जाएगा? तो घरेलू श्रेणी में होता है ऊंट, पालतू आप कह सकते हो। जून जन सूचना पोर्टल पर वर्तमान में 115 विभागों की कितनी योजनाएं उपलब्ध है? तो जन सूचना जो पोर्टल है उसमें 115 विभाग जो है उनमें कितनी योजनाएं हैं ये हमसे पूछा गया है 22 नंबर में। तो कितनी योजनाएं हैं जन सूचना पोर्टल पर? तो 332 योजनाएं हैं। राष्ट्रीय अश्व अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? तो राजस्थान राष्ट्रीय अश्व जो अनुसंधान केंद्र है वो कहाँ पर स्थित है? जोहड़ बीड़ बीकानेर में स्थित है राष्ट्रीय अश्व अनुसंधान केंद्र। तो देखो मैं पेपर को थोड़ा जल्दी कराने की कोशिश करूँ क्योंकि आपकी एग्जाम नजदीक में है, तो आप फटाफट इस पेपर को जरूर देख लें।
खिलाड़ी दे रखे हैं और एक तरफ खेल दे रखा है, असुमेलित हमें चयन करना है। सुखवीर सिंह वॉलीबॉल, गौरव साहू पो, power lifting power lifting, Manik Kaushik shooting और दलीप कुमार कराटे। तो बताओ इसमें से कौन सा खिलाड़ी है वो असुमेलित है? तो देखो इसमें सुखवीर सिंह है वो वॉलीबॉल से संबंधित नहीं है। सूफी संत सैयद सैफुद्दीन अब्दुल बहाव जिलानी की मजार कहाँ स्थित है? तो संत सूफी संत जो सैयद सैफुद्दीन अब्दुल बहाव है जिलानी, उनकी मजार कहाँ पर स्थित है ये हमें बताना है। तो 25 नंबर में कहाँ पर है? नागौर जिले में स्थित है। असुमेलित का चयन कीजिए। उदयपुर शीशा एवं जस्ता उद्योग के लिए जाना जाता है, नागौर सफेद सीमेंट उद्योग के लिए, भीलवाड़ा वस्त्र उद्योग के लिए, कोटा चीनी उद्योग के लिए। तो बताओ इसमें से असुमेलित युग्म कौन सा हो जाएगा? तो देखो इसमें उदयपुर शीशा जस्ता उद्योग के लिए बिल्कुल सही है, नागौर सफेद सीमेंट ये भी सही है, भीलवाड़ा वस्त्र ये भी सही है, लेकिन कोटा चीनी उद्योग के लिए नहीं जाना जाता। मुख्य सचिव दे रखे और एक तरफ मुख्यमंत्री, कौन से मुख्यमंत्री के कार्यालय में मुख्य कार्यकाल में मुख्य सचिव कौन था, असुमेलित हमें बताना। केपीयू मेनन है वो मोहनलाल सुखाड़िया के समय थे, केपीयू मेनन मोहनलाल सुखाड़िया के समय, आरडी थापर बरकतुल्ला खान के समय, मदन मोहन कृष्णवली शिवचरण माथुर के समय, टीवी रमणन भैरव सिंह शेखावत के समय। तो इसमें गलत कौन सा हो जाएगा? आरडी थापर है वो बरकतुल्ला खान के समय नहीं थे। श्रावण शुक्ल तृतीया को मनाई जाने वाली तीज को किसका प्रतीक माना जाता है? श्रावण शुक्ल तृतीया को मनाई जाने वाली तीज को किसका प्रतीक माना जाता है? तो किसका प्रतीक माना जाता है? पार्वती का प्रतीक माना जाता है। निम्नांकित मेले व उनके आयोजन तिथि में सुमेलित सही सुमेलित नहीं है। तेजाजी का मेला भाद्रपद शुक्ला दशमी, सीताबाड़ी का मेला ज्येष्ठ अमावस्या, डिग्गी कल्याण में जी का मेला वैशाख अमावस्या को, कपिल मुनि का मेला कार्तिक पूर्णिमा को। तो बताओ इसमें से असुमेलित है वो कौन सा है उनतीस नंबर में? तो डिग्गी कल्याण जी का जो मेला है वो वैशाख अमावस्या को नहीं बढ़ता है। पगड़ी को चमकाने चमकीली बनाने के लिए निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है? तो पगड़ी को चमकीली बनाने के लिए किसका प्रयोग किया जाएगा तीस नंबर में? तो किसका प्रयोग किया जाएगा? तुर्रे का, सरपंच का, बालाबंदी का, फतेह मैच का। तो पगड़ी को चमकीली बनाने के लिए तुर्रे, सरपंच, बालाबंदी और फतेह मैच चारों का ही प्रयोग किया जाता है, तो सभी हो जाएंगे। उसके बाद में हम बात करें कंकण, नौगरी, गजरा आदि पहने जाते हैं। कंकण, नौगरी और गजरा आभूषण कहाँ पहने जाते हैं ये हमसे पूछा इकतीस नंबर में। तो कहाँ पे कंकण, नौगरी और गजरा है वो हाथों में पहने जाते हैं। घोड़ा दही, मारदड़ी, लट लट लट्टू चक्री, डाल कुदावनी आदि है। घोड़ा दही, घोड़ा दड़ी, मारदड़ी, लट्टू चक्री, डाल कुदावनी आदि है, क्या है ये हमसे पूछा है। तो देखो मारदड़ी आप सभी को पता है और आप सभी ने खेली भी होगी, आजकल के तो बच्चे नहीं खेलते लेकिन लगभग आप सभी ने खेली होगी। तो मारदड़ी है, घोड़ादड़ी है, लट्टू चक्री है, डाल कुदावनी है, ये संबंधित क्या है हमारे पारंपरिक क्या है खेल है। तो क्या है ये पारंपरिक खेल है। किस गढ़ के लिए जेम्स टोड ने कहा था कि यदि उन्हें राजस्थान में एक जागीर की पेशकश की जाए तो वह इस गढ़ को चुनेंगे? तो कर्नल जेम्स टोड ने कौन से दुर्ग के लिए कहा कि राजस्थान में एक जागीर की पेशकश की जाए तो वो इस दुर्ग को चुनेंगे? तो किसके लिए? भैंसरोडगढ़ दुर्ग को। उस्ताद और मेथरण परिवार का संबंध किस चित्रशैली से है? उस्ता और मेथरण परिवार का संबंध है वो किस चित्रशैली से है? तो चौंतीस नंबर क्वेश्चन में हो जाएगा, क्या हो जाएगा? बीकानेर शैली से। निम्न में से कालबेलियों कालबेलिया जाति का नृत्य कौन सा है? तो कालबेलिया जाति का जो नृत्य नहीं है वो हमसे पूछा है। इंडोनी, शंकरिया, पणिहारी और मावलिया। तो कालबेलिया जाति का कौन सा नहीं है इसमें से? मावलिया नृत्य नहीं है।
एक बार अपने चैनल पे आप सर्च करके देख लेना, मैंने नृत्य करवा रखे हैं, पूरी चार लाइन मैंने नृत्य की लिखाई है और वो चार लाइन ऐसी है जो आप बिल्कुल कभी भी नहीं भूलोगे लाइफ में, चाहे पढ़ाई छोड़ दोगे तो भी कभी भी नहीं भूलोगे। ऐसी चार लाइन मैंने करवाई है और एक भी प्रश्न कोई एग्जाम में आपका अगर नृत्य का आ रहा है ना तो नृत्य का गलत नहीं होगा। एक बार मेरे कहने पे वो वीडियो जरूर देख लेना, नीचे मिलेगा आपको काफी, अन्यथा आप कम्युनिटी में जाओगे तो अपने कम्युनिटी में जहाँ क्वेश्चन वगैरह मैं डालता हूँ तो वहाँ पर जाओगे तो वहाँ पर आपको जल्दी मिल जाएगा, मैंने डाला हुआ, एक बार आप मेरे कहने पर जरूर देख लेना। दस या पंद्रह मिनट का वीडियो और चार लाइन मैंने बताई है, उसमें चार लाइन के बाद आपका ये गलत नहीं होगा, पढ़ना ही नहीं पड़ेगा, इस टॉपिक को आपको कॉपी में देखना ही नहीं पड़ेगा। ऊंट ऊंटों के देवता व प्लेग रक्षक देवता के रूप में किसे पूजा जाता है? ऊंटों के देवता व प्लेग रक्षक देवता के रूप में किसको पूजा जाता है? तो छत्तीस नंबर में पाबूजी को पूजा जाता है। निम्न में से लोहा युगीन सभ्यता स्थल है, तो लोहा युगीन सभ्यता स्थल हमसे पूछा है, कौन सा हो जाएगा? गणेश्वर, बालाथल और बैराट। तो लोहा युगीन जो सभ्यता स्थल है वो एक तो है गणेश्वर है, क्या नहीं है, बालाथल है और बैराट है, तो इसमें दो और तीन। जुते हुए खेत के प्राचीनतम साक्ष्य कहां से प्राप्त हुए? तो जुते हुए खेतों के प्राचीनतम साक्ष्य हैं वो कहां से प्राप्त हुए हैं? कालीबंगा से प्राप्त हुए हैं। उसके बाद में चंपानेर की संधि कब हुई? तो चंपानेर की जो संधि है वो कब हुई थी? चौदह सौ छप्पन में चंपानेर की संधि हुई थी। किस प्रतिहार शासक ने आदिवरा की उपाधि धारण की? ऐसा कौन सा प्रतिहार शासक था जिसने आदिवरा की उपाधि है वो धारण की थी? तो किसने की थी? मिहिर भोज ने आदिवरा की उपाधि धारण की थी। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान धौलपुर राज्य में उत्पन्न अव्यवस्था को समाप्त करने के लिए किस राज्य ने सैनिक सहायता भेजी? तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान धौलपुर राज्य में जो उत्पन्न अव्यवस्थाएं हुई थी उसको समाप्त करने के लिए किस राज्य ने सैनिक सहायता है वो भेजी थी? तो किसने भेजी? पटियाला राज्य ने। बिजोलिया में विद्या प्रचारणी सभा का गठन किसने किया? बिजोलिया में विद्या प्रचारणी सभा का जो गठन है वो किसने किया था? तो बयालीस नंबर में किसने किया था? विजय सिंह पथिक ने किया था। तो देखो इस जिसने भी ये जिसका भी ये पेपर है उसके इतनी देर सही होते आ रहे थे क्योंकि रीट का एग्जाम नजदीक है तो तैयारी अच्छी होगी, लेकिन यहाँ आके इसका गलत हुआ है क्योंकि यहाँ पे इसने ऐसे करके टिक किया हुआ है तो हमने मिटाने की कोशिश की जो ज्यादा हाईलाइट ना हो, तो इसमें क्या हो जाएगा? विजय सिंह पथिक ने। मेवाड़ भील कोर की स्थापना कब हुई? तो मेवाड़ भील कोर की जो स्थापना है वो कब हुई थी? अठारह सौ इकतालीस ईस्वी में मेवाड़ भील कोर की स्थापना हुई थी। निम्न में मारवाड़ प्रजामंडल से संबंधित नेता नहीं है, मारवाड़ प्रजामंडल से संबंधित है वो नेता कौन नहीं है? हरिनारायण शर्मा जो है वो मेवाड़ मारवाड़ प्रजामंडल से संबंधित नेता नहीं है। राजस्थान के एकीकरण के द्वितीय चरण के दौरान किसे पूर्व राजस्थान संघ का प्रधानमंत्री बनाया गया? तो राजस्थान के एकीकरण का जो द्वितीय चरण हुआ उसमें पूर्व राजस्थान संघ का प्रधानमंत्री है वो किसको बनाया गया था? गोकू गोकुल लाल असावा, शोभाराम कुमावत, माणिक्यलाल वर्मा, हीरालाल शास्त्री। तो पूर्व राजस्थान संघ का प्रधानमंत्री बनाया गया था गोकुल लाल असावा को। अमृतलाल के नेतृत्व में हरिजन सेवा समिति का गठन कहाँ किया गया था? अमृतलाल के नेतृत्व में हरिजन सेवा समिति का गठन कहाँ पर किया गया? तो प्रतापगढ़ में किया गया। भील समाज सुधारक सुरजी भगत का जन्म किस गांव में हुआ? भील समाज सुधारक सुरजी भगत का जो जन्म है वो कौन से गांव में हुआ था? तो लसोड़िया गांव में हुआ था। राजस्थान के प्रथम संग्रहालय अल्बर्ट हॉल संग्रहालय की स्थापना किसने की? तो राजस्थान के प्रथम संग्रहालय अल्बर्ट हॉल संग्रहालय की जो स्थापना है वो किस संग्रहालय की स्थापना है वो किसने की थी, ये हमसे पूछा है, तो 48 में किसने की थी? राम सिंह द्वितीय के द्वारा की गई थी अल्बर्ट हॉल संग्रहालय की स्थापना। किसी वेबसाइट से अवैध रूप से कोई मूवी डाउनलोड करना क्या कहलाता है? कोई भी वेबसाइट है वहां से हम अवैध रूप से क्या कर लेते हैं, मूवी डाउनलोड कर लेते हैं, तो ये क्या कहलाता है? तो पायरेसी कहलाता है, ठीक है। उसके बाद में हम बात करें निम्नलिखित में से कौन सा पहला व्यावसायिक वेब ब्राउजर है, तो कौन सा पहला व्यावसायिक वेब ब्राउजर है, तो कौन सा हो जाएगा इसमें से 50 नंबर में मोजेक, मोजिला, नेटस्केप और इंटरनेट एक्सप्लोरर, तो व्यावसायिक वेब ब्राउजर हो जाएगा नेटस्केप। देखो कंप्यूटर के मैं बताऊं आपको रीट के लिए, एक तो आप याद कर लेना सारे के सारे जो भी एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, ठीक है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर जो भी है आप पढ़ लेना। उसके बाद में आपको क्या करना है, ओएस पढ़ लेना, ऑपरेटिंग सिस्टम सारे पढ़ लेना ओएस, क्योंकि ये क्वेश्चन पक्का आएगा आपको। ऑपरेटिंग सिस्टम दे देगा कि इसमें से ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा नहीं है, या ये पूछ लेगा चार ऑप्शन में ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा है, या ये पूछ लेगा इसमें एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर कौन सा है, और या एक ये वेब ब्राउजर वाला कि वेब ब्राउजर इसमें से कौन सा नहीं है। ये क्वेश्चन आपको इन तीन क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन आपको कंफर्म मिलने वाला है। मैंने ओएस तो करवा दिए हैं सभी अपने चैनल पे, आप देख लेना, मैंने दो तीन दिनों में ही करवाया है, वो वीडियो डाला हुआ है, आप देख लेना। ये भी मैं एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर और व्यावसायिक जो वेब ब्राउजर जितने भी वो मैंने एक लिस्ट दे दूंगा मैं आपको, जो आप देख लेना, मैं चैनल पर जल्दी डाल दूंगा। जो भी तैयारी कर रहे हो तो जरूर देख लेना, आप एग्जाम दे के आओगे ना तो एक क्वेश्चन आपको इनमें से पक्का मिलेगा। एक हार्ड डिस्क को ट्रैक्स में विभाजित किया जाता है जिन्हें आगे उप उप विभाजित किया जाता है। कोई भी जो हार्ड डिस्क जो होती है उसको क्या किया जाता है, ट्रैकों में विभाजित किया जाता है, और इन ट्रैकों के आगे किसमें विभाजित किया जाता है ये हमसे पूछा है इक्यावन नंबर में, तो किसमें, सेक्टरों में विभाजित किया जाता है। निम्न में से कौन सा एक इनपुट डिवाइस है वो नहीं है, तो इनपुट डिवाइस कौन सा नहीं है इसमें से, तो इनपुट डिवाइस जो नहीं है वो हमसे पूछा गया है बावन नंबर क्वेश्चन में, तो कौन सा नहीं है, तो देखो एक तो हो जाएगा ऑप्टिकल स्कैनर, कीबोर्ड और टच पैड। तो देखो टच पैड तो अपने मोबाइल में टच होती है, तो इससे क्या काम करते हैं हम, संकेत देने का काम करते हैं, तो मतलब यूजर जो काम में लेगा वो कौन से इनपुट डिवाइस, तो ये तो हो जाएगा। कीबोर्ड से भी हम बटन दबा के कंप्यूटर में कुछ ना कुछ लिखते हैं तो हम यूज करते हैं, तो ये भी क्या हो जाएगा एक इनपुट डिवाइस। और ऑप्टिकल स्कैनर जो होता है वो भी क्या होता है, एक इनपुट डिवाइस, लेकिन माउस जो पैड होता है वो इनपुट डिवाइस होता नहीं है। निम्नलिखित में से किसका विस्तार रूप सही नहीं है? H T M L hyper text markup language सही है, Fortran format translation, COBOL common business oriented language, basic beginners all purpose symbolic interaction code. तो देखो इसमें फोर्टोन है, ये इसमें क्या हो जाएगा, इसका फुल फॉर्म है वो गलत हो जाएगा तिरपन में, फॉर्मूला ट्रांसलेशन इसका फुल फॉर्म होता है। तोरावाटी, राजावाटी, नागरचोल आदि किस बोली की उपबोलियां हैं? तोरावाटी, राजावाटी और नागरचोल है वो कौन सी बोली की उपबोलियां हैं? तो ढूंढाड़ी की उपबोलियां हैं। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ज्यादा से ज्यादा शेयर कर देना, आप सभी से रिक्वेस्ट है, और एक बार कमेंट करके जरूर बता देना आपको ये चीज कैसी लग रही है। रांगड़ी व निमाड़ी किस क्षेत्र में बोली जाती है? रांगड़ी व निमाड़ी है वो किस क्षेत्र में बोली जाती है? पचपन नंबर में, तो प्रतापगढ़ क्षेत्र में रांगड़ी और निमाड़ी बोली जाती है।
महाराणा प्रताप के दरबारी विद्वान, महाराणा प्रताप के दरबारी विद्वान चक्रपाणि मिश्र कृत रचना नहीं है। महाराणा प्रताप के जो दरबारी विद्वान चक्रपाणि मिश्र थे उनकी कौन सी रचना इसमें नहीं है? तो विषय वल्लभ, व्यवहार, व्यवहार आदर्श, अरादास और वृक्षायुर्वेद, तो इसमें से कौन सी रचना है वो नहीं है, वो हमें बताना है महाराणा प्रताप के विद्वान चक्रपाणि मिश्र की। तो छप्पन में कौन सी है? संगत जो रासो है वो इनकी रचना नहीं है। निम्नलिखित साहित्यिक रचना और रचना काल में सही सुमेलित नहीं है। मरु मंगल सुमेर सिंह शेखावत, कुण कुण ने समझावा कल्याण सिंह राजावत, अण बच्चा आखर सुमनेश जोशी, मादा माथा देना पड़सी मोलक ने मोटारो गणेश लाल व्यास उस्ताद। तो बताओ इसमें से कौन सा सुमेलित है नहीं है, ये हमसे पूछा है। तो देखो बता दो सत्तावन नंबर क्वेश्चन में, तो कौन सा अण बच्चा आखर सुमनेश जोशी के द्वारा नहीं लिखी गई। बाउंड व्यासकृत रचना है, बाउंड व्यासकृत रचना कौन से इसमें से अट्ठावन नंबर में, तो इसमें हमीरायण पहले नंबर पर ही सही हो जाएगा। National means cum merit scholarship योजना की राजस्थान में nodal agency, national means cum merit scholarship योजना की राजस्थान में नोडल एजेंसी कौन सी है? तो उनसठ नंबर में क्या हो जाएगा? R S C E R T. निम्न में से कौन सी विशेषता स्वामी विवेकानंद राजकीय मॉडल विद्यालय की नहीं है? तो कौन सी विशेषता स्वामी विवेकानंद राजकीय मॉडल विद्यालय की नहीं है वो हमसे पूछा है। तो कक्षा छह से बारह के लिए संचालित है, बिल्कुल सही है ये तो। अंग्रेजी माध्यम है, ये भी सही है साठ नंबर क्वेश्चन में। और राज्य के एक सौ चौंतीस ब्लॉकों में संचालित है, ये भी सही है। और राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड अजमेर से संबंध था, ये इसमें क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा। निजी विद्यालयों में निःशुल्क प्रवेश पर भौतिक सत्यापन व फीस पुनर्भरण का उत्तरदायित्व किसका है? निजी विद्यालयों में निःशुल्क प्रवेश पर भौतिक सत्यापन व फीस पुनर्भरण का उत्तरदायित्व जो है वो किसका है, ये हमसे पूछा है इकसठ नंबर में, तो D E O H Q का हो जाएगा। भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के तहत छह से चौदह वर्ष के बच्चों के लिए निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान किया गया है? भारत का कौन से संविधान के अनुच्छेद के तहत छह से चौदह वर्ष के बच्चों के लिए? तो देखो इसमें बासठ नंबर के हमें क्या हो जाएगा, इक्कीस ए के तहत। निःशुल्क और अनिवार्य बाल शिक्षा अधिकार अधिनियम 2009 के अनुसार प्रारंभिक शिक्षा शिक्षा के लिए प्रवेश प्राप्त कोई बालक प्रारंभिक शिक्षा पूरी करके निःशुल्क शिक्षा का अधिकार हकदार होगा। निःशुल्क और अनिवार्य बाल शिक्षा अधिकार अधिनियम 2009 है, उसके अनुसार प्रारंभिक शिक्षा के लिए प्रवेश प्राप्त कोई बालक प्रारंभिक शिक्षा पूरी करने तक निःशुल्क शिक्षा का अधिकार होगा। कब तक ये बताओ तिरसठ नंबर क्वेश्चन में, तो चौदह वर्ष की आयु के पश्चात भी। राजस्थान आरटीई नियमावली 2011 के अंतर्गत अध्यापकों के शिकायत निवारण हेतु गठित समितियों के निर्णय अध्यापकों को कौन संसूचित करेगा? तो आरटीई नियमावली 2011 के अंतर्गत अध्यापकों की जो शिकायत होती है उसके निवारण के लिए जो गठित समितियां हैं उनके निर्णय अध्यापकों को कौन संसूचित करेगा, ये हमसे पूछा है। तो कौन करेगा इसमें? सदस्य सचिव करेगा। उसके बाद में हम बात करें, आगे क्वेश्चन दे रखा है कि आरटीई अधिनियम 2009 के तहत धारा 16 में वर्ष 2019 में संशोधन के तहत कौन सा प्रावधान नहीं किया गया? तो आरटीई अधिनियम 2009 है, उसकी धारा 16 में क्या किया गया, 2009-19 में संशोधन किया गया, तो कौन सा प्रावधान इसमें नहीं है ये हमसे पूछा है पैंसठ नंबर में कि कक्षा पांच व आठ के लिए शैक्षणिक वर्ष के अंत में नियमित परीक्षाएं होगी।
कक्षा पाँच व आठ की परीक्षा में अनुत्तीर्ण होने पर पुनः परीक्षा का अवसर मिलेगा, बिल्कुल सही है दोनों। पुनः परीक्षा में अनुत्तीर्ण होने पर कक्षा पाँच व आठ में रोक सकते हैं, ये भी सही है। और कक्षा आठ में पुनः परीक्षा में लगातार अनुत्तीर्ण होने पर विद्यालय से निष्कासित किया जाएगा, जो कि क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। राजस्थान में आरटीई नियमावली 2011 के संबंध में असुमेलित की, सुमेलित कीजिए। भाग तीन, भाग पांच, भाग छह और भाग सात, इसको क्या करना है, हमें सुमेलित करना है छियासठ नंबर क्वेश्चन में। तो देखो भाग तीन में क्या लिखा है, तो भाग तीन में लिखा है छियासठ नंबर क्वेश्चन की हमें बात कर रहे हैं, तो भाग जो तीन है वो उसमें लिखा है निःशुल्क व अनिवार्य शिक्षा का अधिकार। भाग पांच में लिखा है विद्यालयों व अध्यापकों के उत्तरदायित्व। भाग छह में लिखा है अध्यापक और भाग सात में लिखा है पाठ्यचर्या व प्रारंभिक शिक्षा का पूरा होना। तो एक नंबर ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। उसके बाद हम बात करें कोविड महामारी में लगे लॉकडाउन के दौरान रेडियो द्वारा शिक्षा उपलब्ध कराने हेतु राजस्थान सरकार के स्कूल शिक्षा विभाग द्वारा कौन सी योजना लागू की गई? तो लॉकडाउन के दौरान जो कोरोना महामारी थी उस समय रेडियो द्वारा शिक्षा उपलब्ध करवाने के लिए राजस्थान सरकार ने कौन सी योजना लागू की थी, ये हमसे पूछा है। तो शिक्षा वाणी योजना लागू की थी। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 का निर्माण किसकी अध्यक्षता में किया गया? तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 का निर्माण किसकी अध्यक्षता में? तो के एस कस्तूरी रंगन की अध्यक्षता में किया गया। एसडीएमसी की उप समिति है, एसडीएमसी की उप समिति कौन कौन सी है? तो विद्यालय की प्रबंधन उप समिति, विद्यालय विकास उप समिति, विद्यालय भवन उप समिति और विद्यालय शैक्षिक उप समिति। तो इसमें से एसडीएमसी की उप समितियां कौन कौन सी हो जाएगी आपको बताना है। तो कौन सी हो जाएगी इसमें? एक तो विद्यालय भवन उप समिति और विद्यालय शैक्षिक उप समिति, तीन और चार, दो नंबर ऑप्शन। राजस्थान शिक्षा विभाग द्वारा किस केंद्रीय संस्था के साथ मिलकर दीक्षा राइज प्लेटफॉर्म का विकास किया गया? राजस्थान शिक्षा विभाग द्वारा किस केंद्रीय संस्था के साथ मिलकर दीक्षा राइज प्लेटफॉर्म का विकास है वो किया गया? सत्तर नंबर क्वेश्चन में, तो एनसीटीई के साथ मिलकर के। संज्ञानात्मक संज्ञानात्मक विकास के सामाजिक और सांस्कृतिक सिद्धांत के प्रतिपादक कौन थे? संज्ञानात्मक विकास के सामाजिक और सांस्कृतिक सिद्धांत के प्रतिपादक हैं वो कौन थे? तो कौन थे? लेओ वाइगोटस्की। उसके बाद में इकहत्तर नंबर है कि निम्नलिखित में से कौन सा तत्व शिक्षा मनोविज्ञान के अध्ययन क्षेत्र के अंतर्गत नहीं आता है? तो कौन सा तत्व है शिक्षा मनोविज्ञान के अध्ययन क्षेत्र के अंतर्गत नहीं आता है वो हमसे पूछा है बहत्तर नंबर क्वेश्चन में। तो सीखने की प्रकृति, व्यक्ति की अभिवृद्धि और विकास, व्यक्तिक भेद और मानसिक रोग। तो अध्ययन क्षेत्र के अंतर्गत क्या नहीं आता? मानसिक रोग है वो नहीं आता है। विभिन्न वस्तुओं और विचारों के बीच जटिल संबंधों को समझाने की मानसिक क्षमता की बुद्धि बुद्धि का यह प्रतिपादन करने वाले हैं। विभिन्न वस्तुओं और विचारों के बीच जटिल संबंधों को समझने की मानसिक क्षमता की जो बुद्धि है और यह बुद्धि का सिद्धांत प्रतिपादित करने वाले कौन है? तिहत्तर नंबर में क्या हो जाएगा? थर्स्टन। तो देखो मैंने पेपर इस प्रकार से करवाया कि आपका टाइम जाया ना हो, फटाफट से आप क्वेश्चन देख लो और अपना आप अपना क्या करते रहो, मैटर है वो पढ़ते रहो। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो चौहत्तर नंबर में क्या हो जाएगा? सृजनशीलता किसी भी कला में मौलिकता होती है। सृजनशीलता किसी भी कला में मौलिकता होती है, बिल्कुल सही है। सृजनशीलता के लिए चिंतन की आवश्यकता नहीं है। तो देखो सृजनशीलता के लिए तो चिंतन की आवश्यकता बिल्कुल होती है, तो यही इसमें क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा।
अधिगम के नियम के तहत तत्परता का नियम प्रतिपादित किया। अधिगम के नियम के तहत तत्परता का नियम प्रतिपादित किसने किया था? तो पिचहत्तर में एडवर्ड एल थॉर्नडाइक ने किया था। आइसेंक ने व्यक्तित्व के किस व्यक्तित्व के एक तीसरे आयाम की बात की है, वह कौन सा है? आइसेंक ने व्यक्तित्व के एक तीसरे आयाम की बात की और यह कौन सा है ये हमसे पूछा है छिहत्तर नंबर में, तो कौन सा है? साइकोटिज्म। साइकोटिज्म। स्किनर द्वारा क्रिया प्रसूत अनुबंधन से संबंधित प्रयोग में किस जानवर का प्रयोग किया गया था? स्किनर द्वारा क्रिया प्रसूत अनुबंधन से संबंधित प्रयोग में किस जानवर का प्रयोग किया गया था? तो सतहत्तर नंबर में चूहे का प्रयोग किया गया। निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षक से संबंधित अधिगम को प्रस्तावित करने वाला कारक है? कौन सा शिक्षक से संबंधित अधिगम को प्रभावित करने वाला कारक है? तो कौन सा हो जाएगा? तो इसमें विषय वस्तु। तो निम्नलिखित में से कौन सा प्राकृतिक अभिप्रेरणा का उदाहरण नहीं है? तो कौन सा नहीं है? प्रतिष्ठा। आगे क्वेश्चन देखें हम। ऐसी सुरक्षा प्रक्रिया जिसके अंतर्गत कोई व्यक्ति अपने विचारों क्रियाओं को दूसरे व्यक्ति के अनुरूप बताने का प्रयत्न करता है कहलाती है। ऐसी सुरक्षा प्रक्रिया जिसके अंतर्गत कोई व्यक्ति अपने विचारों एवं क्रियाओं को दूसरे व्यक्ति के अनुरूप बताने का प्रयत्न करता है तो क्या कहलाता है? अस्सी नंबर में तदात्मीकरण कहलाता है। क्या कहलाता है? तदात्मीकरण कहलाता है। तो देखो लेवल वन व लेवल टू दोनों के लिए अस्सी क्वेश्चन है वो मैंने करवा दिए। आगे लेवल वन के आपको अलग मिल जाएंगे, एस एस टी और गणित के आपको अलग से क्वेश्चन मिल जाएंगे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।